You don't need any routines for your eyes. That is my highlight of the podcast कि पानी के छपके मारना, शहद डालना, रोज़ जल डालना, आंखों में सूरमा लगाना, गुलाब जल डालना, ये सब की कोई ज़रूरत नहीं है। Let them be the eyes they are.
Hello दोस्तों, मैं डॉक्टर yogendra singh rathore और आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में बेहद इंस्पिरेशनल पर्सनालिटी मौजूद हैं। ये डॉक्टर हैं, आई केयर में इनका स्पेशलाइजेशन है और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी होल्ड करते हैं। इन्होंने लेसिक सर्जरी में एक दिन में सबसे ज़्यादा सर्जरी करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। So please welcome Doctor Rahil Chaudhary in between us.
Thank you sir for inviting me to your show, and I must tell you that I am one of your biggest fans. So I keep following you on YouTube and social media, and uh, you have a very inspiring journey.
Thank you, thank you. So Rahil, specially eye में आपका इंटरेस्ट किस तरीके से जागा? क्या कोई पर्सनल हिस्ट्री है?
Uh, sir, actually क्या है कि I come from a family of doctors.
हाँ। अच्छा
So मेरे फादर के साइड ही आप मान लीजिए there about thirty two doctors. Of course अलग अलग फील्ड्स में है। So it is kind of inherent in us कि हमें डॉक्टर्स बनना अच्छा लगता है because we are grown in that environment. So that is how I develop passion for medicine. And eye में इसलिए चला गया because my father is also an eye surgeon. So he has been one of my biggest inspirations. So I wanted to follow his footsteps. So उनको फॉलो करते करते I entered ophthalmology. Plus eye की जो फील्ड है ना, it's it's a very satisfying field because it is a combination of surgical plus medicine. तो जैसे मेडिसिन की फील्ड्स होती है उसमें ज़्यादा दवाइयों के साथ ट्रीटमेंट होता है, सर्जिकल की फील्ड होती है जिसमें ज़्यादा सर्जरी करके ट्रीट होता है। तो आई एक ऐसी फील्ड है जिसमें अमालगमेशन है, सर्जरी भी है और मेडिसिन भी है। So it's a beautiful surgery to be in and specially it is non emergency, बहुत ज़्यादा इमरजेंसी नहीं होती इसमें।
अच्छा,
So you can have a nice life, comfortable life, ना सात आठ बजे तक अपना काम ख़त्म करके you can have a good night sleep and then get back to work next day. So probably that is the beauty of eye and ophthalmology.
वाह, Lovely. क्या मिथ रहते हैं आईज को लेकर के, जो हम इतने सारे लोग घरेलू जुगाड़ करते हैं आँखों को लेकर के कि ये हो सकता है, इससे चश्मा ठीक हो जाएगा, और बहुत ही गुलाब जल लगाना और ये सारी चीज़ें मार्केट में लोग करते हैं।
Yes, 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 absolutely.
तो I think कि आज के इस पॉडकास्ट के माध्यम से मैं चाहूँगा कि अगर आप एज एन एक्सपर्ट यहाँ पे हैं तो आज लोगों को काफ़ी अवेयरनेस बने कि क्या क्या मिथ हैं अपनी आँखों की सफाई को लेकर के, इसकी हेल्थ को लेकर के, और क्या चश्मा रिमूव किया जा सकता है, कि आपका तो ये स्पेशलाइजेशन है।
So I would want to highlight this sir कि ये जो जुगाड़ू काम होते हैं ये सिर्फ अपने देश में होते हैं और कहीं नहीं होते।
Because हमारे देश में एक ऐसी चीज़ है कि आप फार्मेसी या केमिस्ट में जाके डायरेक्ट दवाई को परचेज़ कर सकते हैं। हमारे देश में प्रॉब्लम ये होती है कि अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो रही हो, अब चलो आंखों की बात कर रहे हैं, मान लो आंखों में खुजली, लाली, पानी, जलन कुछ भी हो रहा है, तो लोगों की ये टेंडेंसी होती है कि लोग फार्मेसी या जो लोकल केमिस्ट की दुकान है, ड्रग स्टोर है, वहाँ पे जाके दवाई लेके डालना शुरू कर देते हैं, आई ड्रॉप दे दो।
कि आई ड्रॉप दे दो।
And ninety nine percent of the time जो फार्मेसी वाला आपको आई ड्रॉप देता है वो एंटीबायोटिक और स्टेरॉयड का कॉम्बिनेशन होता है। और कितनी सारी प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं आंखों की, अगर आप उसमें स्टेरॉयड डालेंगे तो वो और बढ़ जाती हैं और ज़्यादा सीवियर हो जाती हैं। तो सबसे पहले तो मैं ऑडियंस को ये बताना चाहता हूँ कि आंखों में किसी भी तरह की प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी ऐसी चीज़ आपको लग रहा है कि आई में नॉर्मल नहीं है, कहीं भी आपको लग रहा है कि कुछ नॉर्मल कंफर्ट से वेरिएशन हो रही है, then it is always recommended कि आप एक बारी आंखों के डॉक्टर से ज़रूर मिलिए। Then usually लोगों की टेंडेंसी हमारे देश में ऐसी भी होती है, जैसे आप हाईलाइट कर रहे थे कि उनकी रेगुलर आदत हो जाती है कि आंख में कुछ डाल लो। तो कुछ लोग गुलाब जल डाल लेते हैं, शहद डाल लेते हैं, कुछ लोग घी डाल लेते हैं, दूध डाल लेते हैं। तो इस तरह की चीज़ों से भी आपको बच के रहना चाहिए। कुछ लोगों की आदत होती है कि वो आंखों में छपके मारते रहते हैं, सुबह उठा पानी से धो लिया, फिर दो तीन घंटे बाद फिर पानी से धो लिया, फिर शाम को धो लिया, रात को धो लिया, बीच में एक आध बार और धो लिया, को लगता है कि इससे शायद आंखें हमारी साफ रहे, तो इससे भी आपको बच के रहना है।
यस, सुबह। हाँ,
तो देखिए क्या होगा कि अगर हमारे आंखों में कुछ नेचुरल ऑयल्स होते हैं, जिन ऑयल्स का काम होता है हमारी आंखों को लुब्रिकेट करके रखना, ड्राइनेस से बचाना, तो अगर आप बार बार अपनी आंखों में पानी के छपके मारते हैं तो ये ऑयल्स जो हैं हमारे वॉश आउट हो जाते हैं और इससे एक बहुत सीवियर प्रॉब्लम ड्राइनेस की बन सकती है। और ड्राइनेस इस तरह की प्रॉब्लम है कि ना ये जीने देती है ना ये मरने देती है। कंटिन्यूस बस अपनी आंखों में दवाई डालते रहो, ड्रॉप्स डालते रहो, पाँच से दस मिनट का आराम आता है, फिर वो प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो इस तरह की कुछ घरेलू नुस्खे वगैरह से हमें बच के रहना चाहिए। हमारी आंखों में ऊपर वाले ने मैकेनिज्म ही ऐसा बनाया है कि सेल्फ क्लीनिंग है। हमारी आंखों की जो लिड्स हैं एक तरह से वाइपर का काम करती है, तो आंखों को क्लीन करती है। हमारे आंखों में जो आंसू हैं उसमें खुद ही एंटीबैक्टीरियल, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिससे आंखों को ऑलरेडी वो क्लीन रखती है। तो आंखों की हेल्थ के लिए आपको बहुत ज़्यादा कुछ ध्यान नहीं रखना, मतलब ये एक्स्ट्रा चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। आपकी आंखें नेचुरल बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम हो तो डॉक्टर से मिल लो, अदरवाइज़ ये दुनिया भर की चीज़ें जो आप डालते रहते हैं उनसे बच के रहना चाहिए।
क्या आंखों का चश्मा हट सकता है? एक बार किसी को नंबर आ गया तो क्या उसे हटाया जा सकता है और क्या चांसेस रहते हैं, कैसे ये किया जा सकता है? Because आपका इसमें पूरा स्पेशलाइजेशन है।
तो आज की डेट में हमारे पास टेक्नोलॉजीज़ हैं कि हम नंबर को बढ़ने से भी रोक सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी का नंबर पाँच पहुंचना था तो उस नंबर को दो या ढाई पर रोका जा सकता है।
कैसे रोका जा सकता है? कुछ स्पेशल तरह की टेक्निक्स होती है जिनको हम मायोपिया मैनेजमेंट या मायोपिया कंट्रोल टेक्निक्स कहते हैं। इसमें कुछ स्पेशल तरह के ग्लासेस जिनको मायो स्मार्ट ग्लासेस कहते हैं, स्पेशल तरह के कॉन्टैक्ट लेंसेज, स्पेशल तरह की दवाइयाँ जैसे एट्रोपिन, इन सब का इस्तेमाल करके जो स्पेशली बच्चे हैं जिनकी उम्र सोलह सत्रह साल से कम है, उनके आंखों में चश्मा हम नंबर को almost fifty sixty percent number बढ़ने से रोका जा सकता है। बट एक बारी अगर आपकी आंख में चश्मे का नंबर आ गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब आपको पूरी लाइफ चश्मा पहन के रखना है। आजकल बहुत ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजीज अवेलेबल हैं जिसमें करीब दस मिनट में पूरी लाइफ के लिए परमानेंटली चश्मा हटाया जा सकता है।
ओके।
तो इसमें कुछ लेज़र वाली टेक्नोलॉजीज़ हैं, जैसे लेसिक लेज़र बहुत लोगों ने सुना होता है, लेकिन लेसिक लेज़र अब पुराना हो गया है। उसके बाद एक स्माइल आया, कॉन्ट्यूरा आया, और अभी अभी करीब दस दिन पहले एक नई टेक्नोलॉजी लॉन्च हुई है जिसका नाम है सिल्क।
अच्छा जी।
एंड then कुछ और भी टेक्नोलॉजीज़ हैं जिससे आंख में लेंस डाल के भी चश्मा हटाया जा सकता है। तो यूजुअली इसमें डिवीजन ऐसी रहती है कि अगर आपके चश्मे का नंबर आठ से कम है, माइनस एट से कम है, तो हम ये जो लेज़र वाली टेक्नोलॉजीज़ हैं इनका एडवांटेज ले सकते हैं। और अगर आपके चश्मे का नंबर आठ से ऊपर हो गया, दस, पंद्रह, बीस या किसी किसी का नंबर तीस तक भी हो सकता है, तो ऐसे लोगों में एक स्पेशल टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है जिसको कहते हैं आई सी एल। तो आई सी एल क्या चीज़ होती है? एक लेंस होता है जिसमें हमारे चश्मे की पावर होती है और इस लेंस को हम आंखों के अंदर इम्प्लांट कर देते हैं परमानेंटली।
अच्छा, परमानेंटली कर देते हैं। कई लोग नहीं डालते, डालना पड़ता है कहीं बाहर जाते हैं तो
हाँ हाँ, तो वो अलग चीज़ है।
वो अलग चीज़ है। ओके,
तो आई सी एल तो बेसिकली एक लेंस है जिसको आंख के अंदर परमानेंटली डाल दिया और सारी पावर आपके आंख के अंदर आ गई और बाहर से आपको चश्मा वगैरह नहीं पहनना। एक हमने सुना होता है कॉन्टैक्ट लेंसेज भी होते हैं, जो पतले पतले लेंसेज हैं, लोग उनको आंख के ऊपर लगा लेते हैं, तो जब तक वो लेंस आपकी आंख में लगा हुआ है तब तक आपको चश्मे की जरूरत नहीं है। But as a doctor I don't recommend contact lenses.
मेरे घर में यूज़ करते हैं लोग, yes,
Usually we see people जिनकी आंख में चश्मे का नंबर होता है, स्पेशली गर्ल्स, वो तो पहनना शुरू कर देती है।
गर्ल्स में, यस।
But you should avoid these contact lenses because in contact lenses में ना एक हाइजीन का बहुत बड़ा रोल है। हल्की सी भी इन्फेक्शन उस कॉन्टैक्ट लेंस से आंख में पहुंच गई तो आंख में ड्रेडेड प्रॉब्लम्स हो सकती है। इतनी खतरनाक इन्फेक्शंस हो सकती है आंख में कि आंख बिल्कुल रोशनी आंख की जा भी सकती है।
ओहो,
सो कॉन्टैक्ट लेंस अगर किसी ने पहनना भी है तो we recommend कि डेली डिस्पोजेबल वाले पहन लो, उनकी हाइजीन मेंटेन करना थोड़ा सा बेटर होता है कि सुबह पहना रात को उतार के फेंक दिया। बट ये जो मंथली वाले आ गए ना, ये बहुत बड़ा डेंजर है। So I suggest all my patients कि अगर आंख में चश्मे का नंबर है तो या तो चश्मा पहन लो या चश्मे को हटवा लो with this laser and lens technologies, but ये कॉन्टैक्ट लेंस है ना, थोड़ा सा बच के रहना चाहिए, because we see patients every day. आजकल जितना हम लोग मॉडर्नाइज होते जा रहे हैं उतना कॉन्टैक्ट लेंस का यूज़ बढ़ते जा रहा है। अमेरिका में तो बहुत ही सारे लोग कॉन्टैक्ट लेंसेज पहनते हैं, इंडिया में भी वो ट्रेंड बढ़ता जा रहा है, और इस कॉन्टैक्ट लेंस से अक्सर दस में से एक या दो इंसान अपनी आंखों में नुकसान करा लेते हैं।
क्या बात है। तो ये क्यों इतना इंक्रीज हो रहा है? Why is it increasing if it is that much dangerous?
हाँ, this is a very important question. तो इसके पीछे कारण क्या है, क्यों सडनली इतने चश्मे का नंबर बढ़ता आ रहा है? तो इसमें दो चीज़ें हैं जो सामने आई हैं। सबसे पहला कारण इसमें यह मिल रहा है कि over use of mobiles and computers. जो ज़्यादा समय तक हम लोग आजकल मोबाइल कंप्यूटर यूज़ करते रहते हैं, उससे आंखों में या बॉडी में इस तरह के चेंजेस आते हैं कि माइनस का नंबर चढ़ जाता है। और सेकंड रीज़न जो हमें मिल रहा है वो मिल रहा है रिड्यूस्ड एक्सपोजर टू सनलाइट। देखिए, सनलाइट का बहुत बड़ा रोल है चश्मे के नंबर को बढ़ने से रोकने में। एंड आजकल क्या ट्रेंड हो गया है भाई, इंसान उठता है, ऑफिस जाता है, ऑफिस क्लोज्ड एनवायरनमेंट में है, नेचुरल लाइट है नहीं, एसीज में बैठे हैं, आर्टिफिशियल लाइट में काम चल रहा है।
क्या बात है,
तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न दिख रहा है कि लोगों की आंख में चश्मे का नंबर चढ़ रहा है। तो आजकल जो पेरेंट्स हैं जिनके बच्चे अठारह से कम की उम्र में हैं, उनको तो हम बहुत ज़्यादा रिकमेंड करते हैं कि बच्चों का मोबाइल या स्क्रीन का एक्सपोजर दो से तीन घंटे से ज़्यादा नहीं होना चाहिए continuously. And you should encourage your children कि दो तीन घंटे थोड़ा सा आउटडोर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करें ताकि सन एक्सपोजर हो। तो ये दो चीज़ें अगर आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे ना तो चश्मे का नंबर बढ़ने से या आने से रोका जा सकता है।
क्या बात है। So I was just following up on that कि क्या प्रिकॉशंस लोग ले सकते हैं कि जैसे आपने कहा कि टू थ्री आवर्स से ज़्यादा का स्क्रीन टाइम नहीं होना चाहिए, और क्या प्रिकॉशंस की जा सकती हैं? जैसे आजकल कई लोग जो I think blue light radiation जो एमिशन होता है, तो जैसे मैं जो मेरा आँख का चश्मा नहीं है बट मेरा स्क्रीन टाइम बहुत रहता है, तो इसमें वैसे लेंसेज वो लगवा रखे हैं कि वो थोड़ा ब्लू लाइट को रिड्यूस करें, इसके लिए मैं इसे यूज़ करता हूँ रेगुलरली। तो ये सब चीज़ें क्या है, इसकी थोड़ी बारीकी में आप बता सकें लोगों को तो।
देखिए सर, आजकल क्योंकि ये स्क्रीन यूज़ ज़्यादा हो रहा है तो स्क्रीन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी अब ज़्यादा बन रही है।
सही बात है,
तो जब हम ओवर यूज़ करते हैं, ज़्यादा लंबे समय तक मोबाइल कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करते हैं, तो इससे कुछ सेट ऑफ प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती है जिसको कहते हैं कंप्यूटर विजन सिंड्रोम या डिजिटल आई स्ट्रेन। तो देखिए क्या होता है कि जब आप लंबे समय तक एक स्क्रीन पे फोकस कर रहे हैं तो हमारी आंखों का जो ब्लिंक रेट है, झपकने का रेट है, वो बहुत कम हो जाता है। तो एक नॉर्मल इंसान को एक मिनट में सोलह से अठारह बार आंखों को झपकना होता है, लेकिन जब हम स्क्रीन पे फोकस्ड हैं तो ये ब्लिंक रेट आपका आठ से नौ बार रह जाता है। उससे क्या हो रहा है कि जो हमारी आंख में आंसू बन रहे हैं वो आंखों में फैल नहीं रहे, क्योंकि हमारा जो आंखों का वाइपर है, ब्लिंक है, वो हो नहीं रहा।
ओके,
तो लोगों की आंखों में ड्राइनेस की प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है। तो अक्सर लोग ज़्यादा लंबे समय तक स्क्रीन पे जो काम करते हैं वो बताते हैं कि आंखें ड्राई लगती हैं, आंखों में इरिटेशन रहती है, आंखों में जलन वगैरह होनी शुरू हो जाती है।
हाँ, मुझे खुद होने लगा था ये, उसके बाद ही मैंने ये सब करना चालू किया। डॉक्टर को भी दिखाया था, they gave me some eye drops and it it keeps coming जैसे जैसे screen time रहता है।
Some drops, lubricating drops, yes yes.
तो Yes,
So for this we recommend कि आपको एक ट्वेंटी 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 रूल को फॉलो करना चाहिए, which basically means कि ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स में आप एक बीस सेकेंड का ब्रेक लीजिए, थोड़ा सा दूर देखिए या आंखों को बंद कर लीजिए या आंखों को पाँच दस बार ब्लिंक करें तो आप थोड़ा सा कंफर्टेबल हो जाएंगे। उसके साथ साथ अगर प्रॉब्लम में इतना रिलीफ नहीं आ रहा, then we can start you on lubricating eye drops. जैसे आपने शुरू किया कि दिन में तीन चार बार उसको डाल दीजिए तो थोड़ा सा कंफर्टेबल रहता है। तब भी इलाज नहीं हो पा रहा, तब भी आपका रिलीफ नहीं आ रहा, तो आपको डॉक्टर से मिलकर प्रॉपर थेरेपीज करानी है, राइट। साथ ही साथ we suggest कि अगर आपका लंबे समय तक काम है तो बड़ी स्क्रीन्स को यूज़ करिए। जित हाँ, छोटी स्क्रीन ज़्यादा डेंजरस है।
छोटी स्क्रीन है। अच्छा,
जितनी बड़ी स्क्रीन होगी और जितने डिस्टेंस पे होगी उतना ज़्यादा आप कंफर्टेबल रहेंगे। तो बड़ी screen with big font size आपको ज़्यादा एडेड कंफर्ट देगा।
ओके,
साथ ही साथ we recommend कि आपका पोस्चर ठीक होना चाहिए। तो अगर स्क्रीन जो है आई लेवल के ऊपर होगी या नीचे होगी तो भी स्ट्रेन ज़्यादा बनेगा। प्लस अल्टीमेटली आंखों में ड्राइनेस होती है ज़्यादा स्क्रीन के काम से। सो we recommend कि जब आप काम कर रहे हैं तो आपके सामने कोई ए सी ना हो, जिससे आंखों पे एकदम हवा ना आए और आंखें सूखे ना। एंड आप अपने कमरे में ह्यूमिडिफायर्स का भी यूज़ कर सकते हैं, तो कमरे की ओवरऑल ह्यूमिडिटी थोड़ा सा बेटर रहेगी तो एडेड कंफर्ट रहेगा। अच्छा, जहाँ तक ये ब्लू लाइट फिल्टर या एंटी ग्लेयर का क्वेश्चन आता है, तो देखिए ब्लू लाइट फिल्टर का साइंटिफिक रोल हमें आज तक कोई नहीं मिला। सो we still understand कि it is more of a marketing thing and actual benefit नहीं है। और अब ऐसी स्टडीज आ रही हैं कि ब्लू लाइट से, फिल्टर वाले चश्मों से आपको ज़्यादा नुकसान हो रहा है, राइट।
अच्छा,
तो पहले ये समझते हैं सर ब्लू लाइट का रोल क्या है, what is the importance of blue light, क्यों हम उसको फिल्टर करना चाहते हैं। बेसिकली हमारी बॉडी जो है ना, इसका एक सिस्टम है जो ब्लू लाइट के ऊपर काम करता है। तो जब सूरज उगता है, आसमान में लाइट आती है, वाइट लाइट है, उसमें एक ब्लू लाइट भी होती है। तो जब सूरज उगता है, एनवायरनमेंट में ब्लू लाइट आई, वो ब्लू लाइट हमारे आंखों में गई और हमारे बॉडी में एक हार्मोन होता है मेलेटोनिन।
वो हमारा स्लीप वेक साइकिल कंट्रोल करता है। तो जब ब्लू लाइट बढ़ती है, हमारे आंखों में जाती है, हमारे बॉडी में मेलेटोनिन कम हो जाता है और हमारी बॉडी में फुर्ती आती है कि अब सुबह हो गई, दिन हो गया, काम पे निकल जाओ। और जैसे ही सन सेट हुआ, इन्वायरमेंट में ब्लू लाइट कम हो गई, हमारे बॉडी का मेलेटोनिन हार्मोन बढ़ जाता है और हमें नींद आनी शुरू हो जाती है। तो ये नेचर ने एक सिस्टम बनाया है। अब क्या होता है कि जब रात के टाइम पे आप ये मोबाइल कंप्यूटर्स यूज़ करते हैं तो उससे जो ब्लू लाइट निकलती है वो हमारे बॉडी को फॉल्स सिग्नल देती है कि अभी भी दिन है और आपको नहीं सोना। तो हम लोग यूजली देखते हैं कि रात को लोग मोबाइल कंप्यूटर काम करते रहते हैं और उनको रात को नींद नहीं आती। तो उससे बचने के लिए इन ब्लू लाइट फिल्टर ग्लासेस को लॉन्च करा गया था कि आंखों के सामने एक फिल्टर होगा जिससे ब्लू लाइट फिल्टर आउट हो जाएगी और ये जो इफेक्ट है ब्लू लाइट का ये मिनिमाइज हो जाएगा। लेकिन अब हो क्या रहा है कि वो आप चश्मा तो यूजली कंप्यूटर के टाइम रात को पहनना था, लेकिन लोग अब वो पूरे टाइम लगा के रखते हैं सुबह से रात तक। तो आपने क्या करा, नेचुरल ब्लू लाइट को कुछ हद तक फिल्टर कर दिया। तो क्या हो रहा है, रात को प्रॉपरली नींद नहीं आ रही, सुबह लेट उठ रहे हैं, पूरे दिन बॉडी में लेथार्जी है, पूरे दिन आलसपन रहता है। सो, इससे इसका जो सोल्यूशन है that is not blue light filter glasses. इसका सोल्यूशन है कि आपको अपने स्क्रीन को में एक ब्लू लाइट फिल्टर बना है उसको ऑन कर लो।
अच्छा,
भाई ब्लू लाइट से बचना है ना, so you have filters on your phone and computers, उसको ऑन करो ताकि ब्लू लाइट आपकी आंख में नहीं जाए और ये इफेक्ट आपका खत्म हो जाए। अच्छा, फिर आपने देखा होगा कुछ लोग आजकल एक और ट्रेंड शुरू हो गया, कुछ लोग वो खाना शुरू कर देते हैं स्लीप इंड्यूसिंग पिल्स। आजकल बड़ी सारी एड्स चल रही हैं फेसबुक इंस्टाग्राम पे कि आपको रात को नींद नहीं आ रही, आप ये गोलियां खाओ। उन गोलियों में भी मेलेटोनिन होता है। तो जब आप वो गोली खाते हैं तो टेम्पररीली आपकी बॉडी का मेलेटोनिन लेवल बढ़ गया और आपको नींद आ जाती है। तो कुछ टाइम के लिए तो सब बढ़िया है स्टार्टिंग में, लेकिन एक टाइम बाद बॉडी को उसकी आदत लग जाएगी, फिर आपको दो गोलियों की ज़रूरत पड़ेगी, फिर आपको तीन गोलियों की ज़रूरत पड़ेगी, फिर ऐसा टाइम आ जाएगा बिना गोली की नींद ही नहीं आएगी आपको कभी।
फिर अडेप्ट हो जाते हैं।
तो then you get addicted to that. So it is something like smoking and drinking कि स्टार्टिंग में तो बढ़िया लगेगा, but as you keep doing it doing it, आप बॉडी आपका इतना एडिक्ट हो जाती है कि उसके बिना आप नॉर्मलाइज ही फील नहीं करते। आपको लगने लगता है कि there is some deficiency. So blue light filter से दूर रहना चाहिए, इन गोलियों से दूर रहना चाहिए। Just switch on the blue light filter on your mobile phones and computers and you are sorted.
अभी आपने थोड़ी देर पहले एक सिल्क टेक्नोलॉजी की बात की थी कि एक नई टेक्नोलॉजी आई है, what is it?
तो अब सिल्क जो नई टेक्नोलॉजी आई है उसमें जो जो main highlight of this technology is twenty four hours recovery. आज सोचा चश्मा हटाना है, कल ऑपरेशन करा लिया और परसों से आप अपने सारे काम कर सकते हैं।
और जो इसमें नज़र की क्वालिटी आती है, that is supervision quality, which means जो आपको चश्मे के साथ आज दिख रहा है, जब आप ये लेज़र कराएंगे तो उसके बाद जो नज़र आएगी वो आपके चश्मे से भी बेटर आएगी।
अच्छा,
So we can give you supervision now in twenty four hours. तो ये जो बार बार दस पंद्रह दिन का छुट्टी लेना पड़ता था, एंड यूजुअली यंगस्टर्स कराते हैं, यंगस्टर्स कॉर्पोरेट ऑफिसेज में काम करते हैं, उनको इतना लंबा छुट्टी नहीं मिलता, तो this was a big barrier for them. But now this barrier is also overcome. इसमें कोई फ्लैप नहीं बनता, ट्वेंटी फोर आवर रिकवरी हो जाती है, सुपरविजन है, and we are advancing in time.
इसमें पॉल्यूशन का भी कोई कुछ रोल होता है?
वेल मेनली तो इसमें mobile phone and sunlight, but pollution का वैसे आंखों में बहुत डैमेज होता है। So you would realise specially in metros जहाँ पे पोल्यूशन ज़्यादा होता है, वहाँ पे अक्सर we have patients complaining कि डॉक्टर साहब रात होते होते आंखों में लाली आनी शुरू हो जाती है, जलन लगनी शुरू हो जाती है, आंखों से पानी निकलना शुरू हो जाता है। तो बेसिकली ये जो पोल्यूशन है इसमें कुछ माइक्रो पार्टिकुलेट मैटर्स है, ये जो हमारी आंख के कॉन्टैक्ट में आते हैं तो हमारी आंखों में जो आगे का हिस्सा है जिसको हम काली पुतलियाँ कॉर्निया कहते हैं, उसके ऊपर एक टीयर की लेयर होती है, आंसू की फिल्म होती है। तो ये जो पोल्यूशन है उस आंसू की फिल्म को डिस्टर्ब कर देता है और उसकी वजह से आपको ये सिम्टम्स, ड्राइनेस, एलर्जी, इरिटेशन, इन तरह के सिम्टम्स आते हैं। तो कुछ बेसिक ड्रॉप्स को यूज़ कर सकते हैं हम। एंड then we recommend कि सपोज आपका बाइक वाइक में कम्यूट ज़्यादा होता है तो उसमें डायरेक्ट हवा आंखों में लगती है, तो उसमें भी बहुत डैमेज हो सकता है। सो then we recommend कि बाइक वगैरह चलाते हुए you should have some eye protection या अपना शील्ड आगे कर लिया तो उससे आप कंफर्टेबल हो जाएंगे। बट हाँ, प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही, then you should visit an eye doctor जो आपको कुछ basic anti allergic and lubricating drops डाल के काफ़ी आपको रिलीफ दिलवा देगा। अच्छा, then usually sir we recommend कि हर इंसान को साल में एक बार अपनी आंखों का चेक करा लेना चाहिए। बट ये ऐसा लगता है कि इतनी बड़ी चीज़ बोल दी हमने कि कोई आता तो है नहीं। सो then we से कि चलो ठीक है, we understand कि साल में एक बार आप चेकअप के लिए नहीं आ सकते, तो कुछ बेसिक माइलस्टोन्स हैं जहाँ पे आपको अपनी आंखों को चेक करा लेना चाहिए, जहाँ पे चांसेस रहते हैं कि कोई मेजर प्रॉब्लम मिस हो सकती है। तो इसमें सबसे पहला चेकअप तो होना चाहिए कि जब एक बच्चा बिल्कुल पैदा जब हुआ है, तो जैसे जैसे पैदा हुआ उस टाइम पे कुछ इस तरह की प्रॉब्लम्स है, जैसे आपके पर्दे में कुछ कमज़ोरी रह सकती है, आर ओ पी करके प्रॉब्लम होती है, रेटिनोपैथी ऑफ प्री मेच्योरिटी, जो जो बच्चे हैं प्री मेच्योर पैदा हुए होते हैं उनकी आंखों में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो एक बार आपको थरो चेकअप करा लेना चाहिए कि कहीं भी कोई प्रॉब्लम निकलती है तो हाथ के हाथ इलाज हो पाए। फिर करीब आपको तीन से पाँच साल की उम्र में एक बार और चेक करा लेना चाहिए। तो उसमें कुछ प्रॉब्लम होती है, जैसे तिरछापन आ रहा है आंख में, स्क्विंट कहते हैं हम, आंखों का भेंगापन होता है, या एक लेजी आई की प्रॉब्लम होती है, अम्बलायोपिया की प्रॉब्लम होती है। तो अगर उस टाइम पे ये प्रॉब्लम डायग्नोस नहीं हुई तो पूरी उम्र के लिए बच्चे की नज़र जो है वो कमज़ोर रह जाएगी।
फिर करीब स्कूल गोइंग एज जो होती है उस टाइम पे आंखों में चश्मे का नंबर चढ़ना शुरू होता है। तो उस टाइम पे थोड़ा सा आपको अपने बच्चों को चेक करा लेना चाहिए कि भाई आंखों में चश्मे का नंबर है तो उसको बोर्ड वगैरह नहीं दिखेगा, अनकंफर्टेबल रहेगा। फिर उसके बाद से चालीस पैंतालीस साल के बाद आपको थोड़ा सा अपना सीरियस हो जाना चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स है, जैसे एक तो हमने बात करा प्रेस बायोपिया की, रीडिंग का नंबर आ गया। एक बड़ी डेंजरस प्रॉब्लम होती है जिसको हम कहते हैं ग्लूकोमा या काला मोतिया, जिसमें आंखों का प्रेशर बढ़ जाता है और आंखों की नस जो है वो डैमेज हो जाती है। और काला मोतिया एक इस तरह की प्रॉब्लम है, इसको हम साइलेंट थीफ ऑफ साइट कहते हैं, कि इसमें ना कोई सिम्टम नहीं बनता, इंसान को पता नहीं चलता कि मेरी आंख में बीमारी है, और धीरे धीरे नज़र कम हो जाती है। और जब तक उसको पता लगता है कि मेरी नज़र कम हो रही है, वो डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर बताता है कि जी आपको तो काला मोतिया हो गया था, जो नज़र आपकी ख़त्म हो गई उसको तो वापस नहीं ला सकते, जो बची है सिर्फ उसको बचाया जा सकता है। तो चालीस के बाद ये इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है जो बननी शुरू होती है, तो उसका चेकअप हो जाना चाहिए। फिर अगर आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो चालीस के बाद आंखों का चेकअप ज़रूरी है कराना, क्योंकि डायबिटीज़ सबसे मेजर कारण है ब्लाइंडनेस का। तो हमारी कंट्री में सबसे पहला कारण ब्लाइंडनेस का कैटरैक्ट है, मोतियाबिंद, और सेकंड कारण है डायबिटीज़। और अमेरिकन एंड डेवलप्ड कंट्रीज़ में तो फर्स्ट कारण है डायबिटिक रेटिनोपैथी, कि डायबिटीज़ की वजह से पर्दा खराब हो गया। तो डायबिटीज़ वाले पेशेंट्स को चालीस के बाद हर साल अपना चेकअप करा लेना चाहिए। फिर आंख में एक प्रॉब्लम बन सकती है जिसको हम कहते हैं कैटरैक्ट या सफ़ेद मोतियाबिंद, जिसमें हमारे आंख के अंदर का लेंस सफ़ेद हो जाता है, नज़र धुंधली हो जाती है, तो वो भी करीब चालीस के बाद आती है, उसका भी चेकअप हो जाना चाहिए। फिर हमारे पर्दे में एक और प्रॉब्लम आ सकती है जिसको ए आर एम डी कहते हैं, एज रिलेटेड मैकुलर डिजनरेशन, जिससे उम्र के साथ हमारा पर्दा कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। मतलब बेसिकली मैं ये समझाना चाहता हूँ ऑडियंस को कि हम समझते हैं कि आप हर साल चेकअप के लिए नहीं आ सकते, बट अगर कुछ माइलस्टोन्स पे आप चेकअप करा लेंगे ना तो आपकी आंखों की हेल्थ जो है वो बेटर, हम उसका ध्यान रख सकते हैं।
कहते हैं ना, prevention is better than cure.
Prevention is better, this is exactly what I wanted to highlight.
Yes. तो कई लोग जो कहते हैं कि आप शीर्षासन कर लीजिए, उससे आँख आपकी तेज हो जाएगी, योगा में ये कीजिए, so does that really work?
It doesn't work and rather आपकी आंख को और नुकसान पहुंचा सकता है।
ओके
अभी सर कुछ टाइम पहले मैं एक वीडियो देख रहा था जहाँ पे कोई एक बता रहा था कि आंखों की मसाज करो, रोज़ सुबह उठ के ना आंखों को ऐसे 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 मसाज करो और इससे आपकी आंखें बेटर हो जाएंगी। देखिए अगर आप रोज़ सुबह उठ के अपनी आंखों को इस तरह से मसाज करेंगे तो आंख में एक बहुत डेंजरस प्रॉब्लम हो जाएगी जिसको केरेटोकोनस कहते हैं।
okay.
Keratoconus का मतलब है कि हमारी आंखें की जो पुतली है वो कोन जैसी हो जाती है।
अच्छा,
तो अगर आप बाबा मसाज करते रहोगे तो फायदे की जगह अपना नुकसान करा लोगे। ऐसी एक मैंने और रील देखी सर, आजकल जैसे कुछ टाइम पहले आई फ्लू बहुत फैल रहा था।
यस, अभी रिसेंटली यस।
हाँ, लोगों की आंख में आई फ्लू हो रहा है, लाली हो रही है, पानी हो रहा है। तो उसमें किसी ने रील बनाई हुई थी कि आई फ्लू हो तो अपनी आंख में चूना डाल लो।
ओह रियली?
और लोगों ने उसको देख के चूना डाल लिया और फिर हमारे पास आए कि डॉक्टर साहब वो, मैं कहा <laughs> तो मतलब ये जो मिसलीडिंग चीज़ें हैं ना सर, इनसे हमें बच के रहना चाहिए।
अरे बाप रे।
मतलब बेसिकली मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये सब जो चीज़ें हैं जैसे हरी सब्जियाँ खाना, गाजर खाना, ये सब चीज़ें वैसे बॉडी के लिए हेल्थी है, आंखों के लिए हेल्थी है, लेकिन अगर आपकी आंखों की नज़र कम हो रही है तो इन सब चीज़ों से आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तो इन सब चीज़ों से कोई फ़ायदा नहीं होगा। आंखों की नज़र कम हो रही है तो आपको अपने डॉक्टर से मिलकर उसका इलाज कराना ज़रूरी है।
तो जैसे आपने कहा अभी कि कैटरेक्ट या एंड में पूरी जो ज्योति है वो चली जाती है आंखों की, तो एक पॉइंट के बाद में क्या इरिवर्सिबल है ये चीज़ें, बिल्कुल भी ठीक नहीं की जा सकती?
Sir, we are the blind capital of the world. India जो है diabetic capital of the world भी है, सबसे ज़्यादा डायबिटीज़ के पेशेंट्स हमारे कंट्री में है, and blind capital of the world भी है।
अच्छा।
तो सबसे ज़्यादा अंधापन के शिकार जो लोग हैं वो हमारे देश में है। एंड क्यों हम बन गए हैं ब्लाइंड कैपिटल? एक प्रॉब्लम की वजह से जिसको हम कहते हैं कैटरैक्ट या सफ़ेद मोतियाबिंद, जिसमें आंखों के अंदर जो लेंस होता है वो सफ़ेद हो जाता है और रोशनी कम हो जाती है। और इसका इलाज एक छोटे से दस मिनट के ऑपरेशन से हो सकता है और रोशनी हंड्रेड परसेंट रिकवर हो सकती है, हंड्रेड परसेंट। फिर भी हमारे देश में अवेयरनेस की बहुत प्रॉब्लम है, आधे लोगों को तो पता ही नहीं कि इसका इलाज भी हो सकता है। अच्छा, अवेयरनेस आती है तो फैसिलिटीज़ की प्रॉब्लम है, length and breadth of the country, इसकी वजह से भी become the blind capital of the world. So हमारी कंट्री में ये रिवर्सिबल प्रॉब्लम है कैटरैक्ट, जिसका इलाज हो सकता है। बाहर की कंट्रीज में डायबिटीज़ है, बाहरी कंट्री में ज़्यादा प्रॉब्लम, मतलब जो अंधापन के शिकार लोग हैं वो डायबिटीज़ से हो जाते हैं, डायबिटिक रेटिनोपैथी। अनफॉर्चुनेटली हमारा कैटरेक्ट है जिसका इलाज हो सकता है, बट फिर भी हम इलाज अपनी कंट्री का नहीं कर पा रहे हैं। So that is where public sector needs to come in for awareness, public private partnerships awareness होती है। उसी के अराउंड मैंने यूट्यूब चैनल भी इसीलिए शुरू करा था, और ये सोच के कि ऐसा क्या हो गया कि अवेयरनेस नहीं हो पा रही, कि अपने कंट्री में लोग ट्रीटमेंट ही नहीं ले पा रहे। So that was the thought behind starting my own YouTube channel,
I think ये बहुत अच्छा काम आप कर रहे हैं कि आप अपने यूट्यूब चैनल से इतना अवेयरनेस दे रहे हैं।
and now we have one million plus subscribers.
क्या बात है जी।
और वो भी एक ऐसा चैनल जिसमें बताता हूँ कि आंखों की बीमारी का इलाज कैसे होता है। So this is one big example to show कि कितना अवेयरनेस का डेफिशिएंसी हमारे कंट्री में।
क्या इस पे भी कुछ होता है कि अगर कोई सपोज बचपन से ही ब्लाइंड होता है, उस पर कुछ भी ऐसा क्या डेवलपमेंट है, उस पर कुछ किया जा सकता है?
It is basically a fifty fifty percent chance कि हम कितना रिकवर कर सकते हैं, वो चेक करके पता चलेगा। तो कुछ इश्यूज हैं जिसमें ब्लाइंडनेस को हम क्योर कर सकते हैं और कुछ ऐसे इश्यूज हैं जिनको हम ट्रीट नहीं कर सकते।
एंड यूजुअली हम सब ने सुना होता है आई ट्रांसप्लांट के बारे में, तो काफ़ी सारे लोग मेरे पास कुछ पेशेंट्स ऐसे भी आते हैं जो ब्लाइंड हो गए and then they are asking कि डॉक्टर साहब हमने सुना होता है कि आंखों को बदला जा सकता है और नज़र को ठीक करा जा सकता है। वेल येस, पॉसिबिलिटी है एंड कुछ स्पेशल तरह की ब्लाइंडनेस में इन आई ट्रांसप्लांट का हम यूज़ कर सकते हैं। बट उसमें भी एक मेजर हर्डल जो हमारी कंट्री में आ जाता है वो ये है कि लोग अपनी आंखों का दान नहीं करना चाहते। तो हमारे देश में करीब एक करोड़ से ज़्यादा लोग हैं जो दोबारा देख सकते हैं अगर कोई इंसान अपनी आंखों का दान करते। लेकिन हमारे देश में इतना सुपरस्टिशन है इसके अराउंड, लोग डर जाते हैं, लोगों को लगता है पता नहीं आत्मा को शांति नहीं मिलेगी या ऊपर वाला मना कर देगा कि आधे शरीर के साथ आ गए, तो लोग अपनी आंखों का दान नहीं करते।
<laughs>
आंखों का दान मरने के बाद करा जाता है, जीवित इंसान नहीं करता।
Right, yes,
तो मरने के बाद बॉडी का कोई रोल नहीं है, या तो हम जला देंगे या दफना देंगे, तो आप किसी को दान कर दीजिए उसके काम आ जाएगा, बट लोग नहीं करते हैं। तो उसकी वजह से भी बहुत बड़ा एक सेगमेंट है जो दोबारा नहीं देख पा रहा। सो, ये भी मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से that we should all pledge to donate our eyes. मतलब हमारे मरने के बाद अगर हमारी आंखें किसी दूसरे इंसान के काम आ जाए, कोई दोबारा देख पाए, तो इससे बड़ा पुण्य काम और क्या हो सकता है।
so true. Right, बहुत ही अमेजिंग बात आपने यहाँ पे की कि अपनी आईज़ को डोनेट करना चाहिए, मगर इसकी थोड़ी सी अगर बारीकी हम समझें कि कौन लोग क्वालिफाई करते हैं डोनेट करने के लिए, because कई लोगों को लगता है कि अगर आ, मुझे आँख में कुछ प्रॉब्लम रही है या मैं कलर ब्लाइंडनेस है तो मुझे करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, तो कौन लोग क्वालिफाई करते हैं, किन प्रकार के लोगों को करनी चाहिए और कैसे कर सकते हैं, वो भी अगर आप गाइड करें।
तो सर सबसे पहले तो ये एक बहुत बड़ा मिथ है लोगों के मन में कि अगर मेरे बॉडी में कोई प्रॉब्लम थी, जैसे मान लीजिए डायबिटीज़, हाइपरटेंशन की अक्सर लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है, या मेरी आँख में किसी तरह का ऑपरेशन हुआ था, आँख में किसी तरह की प्रॉब्लम हुई थी पहले, तो हम अपनी आंखों का दान नहीं कर सकते। ऐसा कुछ नहीं है। हर इंसान अपनी आंख का दान कर सकता है, छोटे से छोटा बच्चा भी कर सकता है और बूढ़े से बूढ़ा इंसान भी कर सकता है। आंखों का दान जो आप करते हैं तो उस पुतली पे पहले कुछ तरह के टेस्टिंग होते हैं और उसमें हम लोग ये डिसाइड करते हैं कि क्या इस दान करी हुई आंख को दूसरे पेशेंट को देना चाहिए या इस दान करी हुई आंख पे रिसर्च होनी चाहिए। तो दान करी हुई आंख कभी भी वेस्ट नहीं होगी।
अच्छा,
तो अगर उसकी क्वालिटी अच्छी है तो वो दूसरे पेशेंट के काम आ जाएगी, अगर उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है तो रिसर्च में काम आ जाती है, जिससे हम नई नई चीज़ों को इन्वेंट कर सकते हैं।
क्या बात है।
और अगर कोई दान करना चाहता है तो बहुत ही सिंपल स्टेप्स हैं। सबसे पहला स्टेप है कि आपने प्लेज कर लिया, भाई आपने कसम खा ली कि मेरे को दान करना है। तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि किसी भी आई बैंक में आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आई बैंक की डिटेल आपको गूगल पे मिल जाएगी या किसी भी हॉस्पिटल में आप जाएंगे वहाँ पे आई बैंक्स अवेलेबल होते हैं। तो उनसे आपने कॉन्टैक्ट करा के अपने आप को रजिस्टर करा लिया, वो आपको अपना एक नंबर दे देते हैं। और जैसे ही उस इंसान की मृत्यु होती है फिर ये घर वालों का काम है कि उस नंबर पे कॉल करके डॉक्टर की टीम को बुला के आंखों का दान करवाना। और ये सारा काम जो है ये चार पाँच घंटों में हो जाना चाहिए। चार पाँच घंटे के बाद अगर आंखों का दान किया तो वो किसी काम की आंख नहीं रहती।
अच्छा, तो डेथ के फाइव आवर्स के अंदर अंदर ये काम रहता है।
सो वैसे जैसी डेथ हुई सबसे पहले आप डॉक्टर की टीम को कॉल कर दो, क्योंकि उनको आने में भी कुछ टाइम लगेगा, तो चार पाँच घंटे में पूरा ये सारा प्रोसेस एग्जीक्यूट करना है। और सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसमें फैमिली की होती है कि फैमिली को सारा काम करना है, हम तो मर गए। अच्छा, साथ साथ हम ये और सजेस्ट करते हैं लोगों को कि कुछ लोगों को ना कभी कभी ऐसा लगता है कि आंखों के दान के बाद शक्ल ख़राब हो जाएगी। तो मान लीजिए हमने अपनी आंखों का दान कराया, तो जब कोई रिश्तेदार वगैरह आएंगे, मिलने आएंगे, घर में डेथ हुई है, तो शक्ल देख के शक्ल ख़राब लगेगी। ऐसा कुछ नहीं है। जब आंखों का दान किया जाता है तो आंखों की पलक को बंद करके उसमें एक टांका मार दिया जाता है, तो सामने से पता भी नहीं चलता कि आंखों का दान करा गया। अच्छा, मान लीजिए किसी ने अपने आप को रजिस्टर नहीं कराया, तब भी कोई टेंशन नहीं है। जैसी डेथ हो, आपने किसी भी नियरेस्ट I bank पे कॉल करा, गूगल वगैरह से आप सारी डिटेल्स निकाल सकते हैं। मैं एक आपको लिंक भी दे दूंगा, वहाँ पे क्लिक करके सारा डिटेल्स मिल जाएगा। And as soon as possible आपने कॉल करके डॉक्टर्स की टीम को बुला के डोनेशन करा दिया। उस डोनेशन के साथ आपको एक डोनेशन सर्टिफिकेट भी मिलता है, which is a proud achievement. And plus उसके साथ आपको एक प्रेफरेंस भी मिलती है। मान लीजिए कल को आपको ज़रूरत पड़े डोनेट डोनेटेड आई की, तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी कि अगर अवेलेबल होगा तो आपको पहले मिलेगा।
ओह ब्यूटीफुल।
तो ऐसा कुछ नहीं है, हर इंसान कोई भी प्रॉब्लम हो डोनेट कर सकता है। इसमें कुछ कंडीशंस ऐसी होगी, जैसे मान लीजिए आपको एच I we था, हेपेटाइटिस था, या आँख में कोई कैंसर था, टेटनस की प्रॉब्लम थी, सेप्टिसीमिया से डेथ हुई है, शॉक से डेथ हुई है, तो ऐसी आंख को फिर दूसरे इंसान की आंख में नहीं लगाया जाएगा, फिर उसको रिसर्च पर्पज़ के लिए यूज़ करा जाएगा।
बट दोनों ही केस में यूज़ तो होने वाली है।
यूज़ आपकी होनी है, और ये कोई आपकी आंख वेस्ट नहीं होनी, ना ही इस पर कोई बोली लगती है, ना ही इसकी वो सेलिंग होती है या बेचा जाता है। तो ये सारा कॉन्सेप्ट डोनेशन पे ही काम करता है। और एक इंसान जब अपनी आंखों का दान करता है तो उससे दो लोग हैं जो दोबारा देख सकते हैं, क्योंकि दो आंखें दो आंखें निकलती हैं तो दो लोगों को फ़ायदा मिलता है।
अच्छा, एक में एक ही लगाई जाती है।
मतलब कोई इंसान दोनों आंख से अंधा है तो उसको एक ही आंख मिलती है, दो नहीं मिलती, तो दूसरी आंख दूसरे इंसान को देते हैं ना, तो कोई दो लोग देख पाए।
अरे वाह, क्या बात है, ब्यूटीफुल रहा है, बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन रहा है and I am sure that कि ऑडियंस को बहुत ज़्यादा जानकारी मिली है।
And I hope people donate.
Beautiful. और और ज़्यादा आपको आईज़ पे रेगुलर जानकारी चाहिए तो राहिल जी का चैनल है, आप अगर चैनल का नाम बता दें
चैनल का नाम है I seven Chaudhary eye centre.
तो ज़रूर चैनल को और फॉलो करें।
So उस चैनल पे बेसिकली हम आईज़ की बीमारी के बारे में, कैसे उनका इलाज होता है और आई की इलाज में क्या नया आ रहा है, उसके बारे में हम सारा बात करते हैं।
Beautiful. So now we will move to the rapid fire Rahil.
The most interesting part of the podcast, <laughs> जहाँ फंसा लेते हैं।
<laughs> <laughs> तो चलिए let's go for the rapid fire with Doctor Rahil. चश्मा या लेंस?
चश्मा एनी डे, लेंस तो मैंने आपको बता दिया पहनना ही नहीं, उसके सौ तरह की प्रॉब्लम्स हैं।
Ideal screen time for kids, teens and adults?
Two to three hours for the kids and maybe five to six hours for adults.
Protective glasses essential या optional?
Protective glasses if you are wearing for your occupational hazards, कोई माइनिंग का काम कर रहा है उसने पहन लिया तो तो समझ आता है, बट ये ब्लू लाइट फिल्टर ग्लासेस जो कंप्यूटर के लिए, they are no use.
Your top recommendation for daily eye exercise?
There there is no exercise that you need, let them be natural. Sir actually ये पॉइंट मैं दो मिनट हाईलाइट भी कर देता हूँ।
Sure.
कुछ आई एक्सरसाइजेज ना इंपॉर्टेंट होती हैं।
ओके,
तो हमारी आईज में मसल्स होते हैं, जब हम पास का काम करते हैं तो मसल्स अपनी आंखों को अंदर की तरफ टर्न करती है, तो उन मसल्स का कुछ रोल होता है। तो अगर वो मसल्स आपकी वीक है, उसकी वजह से आपको आई स्ट्रेन बन रहा है, तो डेफिनेटली आपको हम कुछ तरह की एक्सरसाइजेस देंगे। But if your eyes are healthy तो अननेसेसरली आपको एक्सरसाइज करने की जरूरत नहीं है।
good point. Uh, One thing in your daily eye care routine you never skip?
You don't need any routines for your eyes. That is my highlight of the podcast कि पानी के छपके मारना, शहद डालना, रोज़ जल डालना, आंखों में सूरमा लगाना, गुलाब जल डालना, ये सब की कोई ज़रूरत नहीं है।
गुलाब जल।
Let them be the eyes they are.
हमारे गांव में काजल बहुत लगाते हैं कि काजल से।
वो मत लगाइए सर, स्पेशली बच्चों की आंखों में। वो बच्चों की आंख से काजल लगा लगा के उनकी आंख में क्रॉनिक एलर्जिक कंजंक्टिवाइटिस हो जाता है, खुजली शुरू हो जाती है, लाली शुरू हो जाती है, फिर वो खुजलाते रहते हैं, फिर आंख में केराटोकोनस बन जाता है। तो इन सब की कोई ज़रूरत नहीं है, scientifically they are not proven.
बहुत बढ़िया, ये अच्छा पॉइंट बताया, क्योंकि मेरे गांव में मैं देखता हूँ कि काजल लगाते हैं, बोले आंखें बड़ी होंगी इससे, इसलिए <laughs> काजल लगाते हैं। uh, कौन सी सिम्टम है जिसे you would recommend an immediate doctor visit?
तो आईज में दो तीन तरह की इमरजेंसीज होती है और उसमें एक इमरजेंसी है जिसको हम कहते हैं एंगल क्लोजर ग्लूकोमा। इसमें क्या होता है कि सडनली आंख में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, आंख की नज़र डाउन हो जाती है, पेशेंट को उल्टी आनी शुरू हो जाती है, पेशेंट को रंग बिरंगे छल्ले दिखना शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह की अगर इमरजेंसी बनती है तो इमीडिएटली आपको उसका इलाज कराना है, because अगर आपने इसको डिले कर दिया तो आंख की नस बिल्कुल डैमेज हो जाएगी।
A best food for your eyes?
Well, गाजर, हरी सब्जियां and papayas, they are rich in vitamin A. So vitamin A का थोड़ा रोल है कि आंखों की हेल्थ मेंटेन करती है, और एक प्रॉब्लम है नाइट ब्लाइंडनेस, जिसमें रात के टाइम पे नज़र ख़त्म हो जाती है, उससे बचा के रखती है।
So best ways to refresh your eyes during a long work day?
I think lubricating drops,
क्या चश्मा पहनने वाले इंटेलिजेंट होते हैं?
yes that is true.
अच्छा
और ऐसा स्टडीज़ में भी मिला है कि जिन लोगों की आंख में चश्मे का नंबर है, they are one step superior, high high generation है कंपेयर टू जिनकी आंख में चश्मे का नंबर नहीं है, and they are found to be more intelligent.
अच्छा,
तो ये जो हम सुनते आ रहे हैं ना कि चश्मे का नंबर चढ़ा हुआ है तो पढ़ाकू होगा, इंटेलिजेंट होगा, that is actually been proven.
क्या बात है।
कहाँ ये स्टडी हुआ है क्या? I would love to go into detail.
Exactly journal का नाम तो नहीं पता मुझे, बट जस्ट सर्च कि I Q with myopia, तो आपको पबमेड वगैरह में आर्टिकल्स मिलेंगे।
A common eyesight myth you would like to debunk.
Usually people have these tendencies कि उनको ना रात को सोने से पहले कुछ ड्रॉप्स डालने का मन करता है, and ninety percent of the people what they do is कि वो होम्योपैथिक आयुर्वेदिक ड्रॉप्स वगैरह ले लेते हैं। एंड uh, हमारे कुछ रिसर्चेज में ऐसा भी मिला है कि होम्योपैथिक आयुर्वेदिक कुछ ड्रॉप्स में स्टेरॉइड्स मिले हैं, और अगर लॉन्ग टर्म आप अपनी आंखों में स्टेरॉइड डालते रहेंगे, रोज़ रात को सोने से पहले ड्रॉप डाल दी, तो लंबे समय से आंखों में मोतियाबिंद की प्रॉब्लम कर सकता है। तो ये जो हैबिट है ना, रोज़ रात को सोने से पहले एक आयुर्वेदिक ड्रॉप डाल लिया, कुछ ड्रॉप डाल के सो गए, you really don't need this.
Your go to brand for dry eyes eye drops?
एक है Refresh Tears.
Refresh Tears.
Refresh Tears is a good lubricating eye drop. इसमें जो सॉल्ट होता है that is carboxymethyl cellulose. And उसके बाद अब एक और बेटर ड्रॉप आ गई है, that is by the name of Tizy.
T Z.
हाँ, T I Z Y.
Okay.
And इसमें जो सॉल्ट है that is sodium hyaluronate. So that is a much better lubricant.
If you had a time machine, would you go in past or future?
Oh yes, I would want to go in past and change so many things. Actually क्या होता है ना sir, this human body और eyes are very complex. And आज की डेट में भी ऑल्दो मॉडर्न मेडिसिन बहुत एडवांस हो चुकी है, we still say कि ह्यूमन बॉडी के बारे में डॉक्टर्स को टेन परसेंट ही पता है, बाकी नाइन्टी परसेंट ऊपर वाले को पता है। So so many times we come across कि कोई ट्रीटमेंट मैंने एक इंसान को चलाई वो ठीक हो गया, सेम बीमारी सेम ट्रीटमेंट आपको चलाई आप ठीक नहीं हुए। And as doctors we don't have any manual, हमें नहीं पता कि कौन सी ट्रीटमेंट किस में काम करेगी किस में नहीं काम करेगी। तो so many times we would want कि यार ये ट्रीटमेंट हमें अब पता लग गया इसमें काम नहीं करे, we want to go back in time and start on a new treatment.
तो do you think कि इसमें ये जो एक सेम ट्रीटमेंट अलग अलग लोगों पे काम कर रही है, क्या इसमें इंसान का खुद का क्या माइंड है, उसका क्या इमोशन है, वो क्या बिलीफ सिस्टम लेके चलता है, do you think कि वो include होनी चाहिए?
I think it has a big role sir, because see human body जो है ना, it is, इसमें माइंड भी है बॉडी भी है, it is a mixture of emotions, faith and treatments. So it is it is I would say rather more of an holistic approach than just treating a body, because mind and body are interconnected.
Any super power that you would want for a day?
I think this is what I want कि मैं थोड़ा प्रिडिक्ट कर पाऊँ कि कौन सा इलाज किसमें काम करेगा।
Lovely. So any last advice that you would like to give our audience?
I think because you're talking about corneal donations and eye donations, I again want to request everybody कि हम सबको अपनी मृत्यु के बाद अपनी आंखों का दान करना चाहिए। सर देखिए, इतने सारे पेशेंट्स मेरे पास आते हैं, अंधा अंधा पेशेंट है, वो देख नहीं पा रहा। अब उसको ये पता लग जाता है कि अगर कोई इंसान अपनी आंखों का दान करते और वो दान करी हुई आंख अगर मुझे मिल जाए तो मैं दोबारा देख पाऊंगा।
उस दिन से उस उस इंसान या पेशेंट की लाइफ में तो बस एक ही मोटिव रह जाता है, किसी तरह मुझे दूसरे इंसान की आंख मिल जाए ताकि मैं दोबारा देख पाऊँ। तो अगर हम लोग ज़्यादा दान करेंगे तो हम और लोग हमारे कंट्री में देख पाएंगे, और इससे अच्छी क्या बात हो सकती है, आपके मरने के बाद आपके शरीर का एक हिस्सा दूसरे इंसान के बॉडी में ज़िंदा रहेगा, तो आप तो एक तरह से अमर हो गए, तो इससे अच्छा क्या ही हो सकता है।
Right.
I think that is the message that I want to give to all the audiences.
Lovely. So amazing lessons by Doctor Rahil.